दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम आए भाई बराखुर्द में, तो हम आपको दिखाते हैं एंटीक और यूनिक से यूनिक ट्रैक्टर। तो भैया आपको दिखाते हैं हम रोमानिया यू पाँच सौ का उन्नीस सौ पचास मॉडल ट्रैक्टर, पैंसठ स्पोर्ट ट्रैक्टर है भैया। तो भैया है रोमानिया यू पाँच सौ, आपको दिखा दें कि ये है रोमानिया यू पाँच सौ। ये भाई चार सिलेंडर के साथ है, ये आपको दिख रहे होंगे चार सिलेंडर है, और ये है डीजल पंप। तो भाई इसके बाद बात करते हैं हम आगे से व्यू की। आगे से व्यू की बात करें तो आगे ये जो लाइट है ये इसके साथ वाली नहीं है, ये चेंज करा रखी है। हमारी एक पिछली वीडियो में आप देखोगे तो इसकी जो है ना जेन्युइन जो लाइट है वो भी आपको उसी वीडियो में देखने को मिलेगी, तो आप पिछली वीडियो को ज़रूर देखना। उसके बाद बात करते हैं आगे के व्यू की, तो ये आगे हुक वगैरह है और इसमें आपको दिखाई दे रहा होगा जाली के पीछे ये जो रेडिएटर के आगे लगी हुई है जाली, ये काम करती है वो मोबिल को भी ठंडा करने की, और वो पानी और इंजन को ठंडा करने का काम करती है। ये मोबिल को, इंजन मोबिल को ठंडा करती है। देखो आपको दिखाते हैं कि वो पाइपें वहाँ से यहाँ आई हुई है। ये देखो ये इन है, ये आउट है, यहाँ आ जाती है इंजन के अंदर। यहाँ पे इंजन के अंदर आता है ये ठंडा इन वो मोबिल आता है और ये यहाँ से गर्म मोबिल बाहर जाता है। तो ये ऐसे ही घूम के यहाँ पे इंजन के अंदर वापस आ जाता है। तो इसके बाद हम बात करते हैं, तो ये है भाई वाल जो कि ट्रॉली वगैरह को उठाने के लिए काम में आती है। लेकिन इसका एक फ़ायदा और भी है भाई कि भाई इसमें आगे है ना कोई प्रेशर की गोड़ी वगैरह, मतलब कि कंप्यूटर गोड़ी वगैरह भी आप जोड़ के उससे भी काम ले सकते हो, क्योंकि इसके कनेक्शन आप यहाँ पे कर सकते हो। तो ये था भाई इसकी एक और खूबी। और इसके बाद एक और खूबी है भाई इसके अंदर कि भाई ये जो वाल है इसमें एक ही साइड नहीं है, इसमें एक के साथ एक फरी दे रखी है कि ये इस साइड भी वाल दे रखी है। अगर वो काम नहीं कर रही तो आप इससे भी अटैच कर सकते हो। लेकिन इसमें हर चीज़ दो दो दे रखी है, आपको दिखाते हैं और भी चीज़, जैसे कि ये लिफ्ट वगैरह के लिए इस ट्रैक्टर के अंदर लिफ्ट वगैरह का सिस्टम भी है, स्टेयरिंग के साथ में ही दे रखा है। लेकिन इसमें दो दो लीवर दे रखे हैं, एक एक्स्ट्रा लीवर है। ये अगर लीवर आपका काम नहीं कर रहा, जैसे ये अटक रहा अब, जैसे ये अटक रहा है, तो अगर ये लीवर प्रॉपर काम नहीं कर रहा तो आप इससे काम कर सकते हो। मतलब एक के साथ एक फ्री दे रखा है, अगर कोई एक लीवर काम नहीं कर रहा तो दूसरे से आप काम कर सकते हो। तो ये था भाई इस ट्रैक्टर के बारे में कि दो दो चीज़ें जो दे रखी है वो। इसके बाद बात करते हैं हमें आपकी, जैसे ये होगी अपना स्लिप वगैरह है, बहुत ही हैवी स्लिप दे रखी है। इसके बाद बात करते हैं हमें लिफ्ट की, या फिर लिफ्ट की बात करते हैं। जैसे लिफ्ट इसमें हाइड्रोलिक लिफ्ट दे रखी है, आप देख सकते हो ये हाइड्रोलिक लिफ्ट है। और इसके बाद हम बात करते हैं स्टेयरिंग की। तो भाई इस इस ट्रैक्टर के इस ट्रैक्टर के अंदर भी आपको पावर स्टेयरिंग देखने को मिलेगा। ये पावर स्टेयरिंग है भाई, आपको दिखा देते हैं ये पावर स्टेयरिंग है। आप नीचे तक आओगे तो देखो ये पंप वगैरह सब कुछ यहीं पे दे रखा है इसमें। ये पंप वगैरह है, ये पावर स्टेयरिंग में ट्रैक्टर है। ये यू पाँच सौ रोमानिया का यू पाँच सौ पावर स्टेयरिंग। तो भाई ये पावर स्टेयरिंग है, जैसे कि आपने हमारी पिछली वीडियो में देखा होगा कि रोमानिया 650 में आपको पावर स्टेयरिंग और पंप वगैरह सब कुछ आगे देखने को मिला होगा कि भाई आगे जो रेडिएटर है उसके नीचे देखने को मिला होगा। लेकिन इस ट्रैक्टर के अंदर जो रोमानिया यू पाँच सौ के अंदर जो पंप वगैरह है वो सब यहीं पे देखने को मिलेगा आपको। ये है भाई वो रोमानिया यू पाँच सौ का पंप है, जो कि पावर स्टेयरिंग का काम करता है और ये पावर स्टेयरिंग ही है। तो यहाँ से ये पंप काम करता है। इसके बाद ये आपकी रोड वगैरह देख सकते हो, ये रोड आगे चली जाती है। और इसके साथ आपको दिखा देते हैं कि ये देखो, ये ये जॉइंट है यहाँ पे आके, ये अपनी इन रोड के साथ, टायर रोड के साथ अटैच हो जाती है और ये काम करती है इनको घुमाने का। तो भाई ये था इस तरह से काम, मतलब पावर स्टेयरिंग का। ये है भाई पावर स्टेयरिंग। तो इसके बाद बात करते हैं हमें पिछले टायर की। तो आप पिछले टायर देख सकते हो कि भाई ये जो पिछले टायर है ये रिम के साथ आते हैं, मतलब कि अलोए के देते हैं, ये अलोए के साथ आते हैं रोमानिया यू पाँच सौ के भी। तो यू पाँच सौ के पिछले टायर भी अलोए के साथ है। तो इसके बाद हम पीछे चलते हैं, पीछे बात करते हैं कि भाई ये लिफ्ट वगैरह। तो भाई इसकी जो मैंने बताया था आपको कि भाई इसकी जो लिफ्ट है वो भी हाइड्रोलिक है। तो ये भाई इसकी है ना रोमानिया यू पाँच सौ की हाइड्रोलिक लिफ्ट है, जो कि इतना ही ऊपर काम करती है, इतना ही नीचे करती है। ये लिफ्ट ट्रैक्टर को पीछे से उठा सकती है, कहीं रख दे अगर लिफ्ट को तो ये पीछे से ट्रैक्टर को उठा देती है। इसके बाद बात करें हम ये ये जो है ये इसका डीजल पंप है, वो डीजल टैंक है। ये डीजल टैंक है यू रोम रोमानिया यू पाँच सौ का। और सबसे बेहतरीन और सबसे यूनिक चीज़ आपको देखने को मिलेगी इसके अंदर कि भाई जो भी आजकल मतलब नए नए ट्रैक्टरों में आता है कि पीछे की साइड एक कनेक्शन दे देते हैं वायर वगैरह जोड़ने के लिए, करंट वगैरह के लिए, बिजली वगैरह के लिए। तो भाई ये रोमानिया यू पाँच सौ के अंदर भी है और बहुत ही पुराना ट्रैक्टर है ये। ये देखो आपको दिख रहे होंगे सॉकेट वगैरह, तो इनमें आप डोरी वगैरह लगा के आप कहीं पे भी बल्ब जला सकते हो रात को अंधेरे में कहीं पे भी। तो भाई इसके बाद बात करते हैं ये लाइट वगैरह की, पिछली लाइटें है ये। तो ये लाइटें जो कि रोमानिया 650 में है, सेम ऐसी लाइटें है इसके अंदर भी। तो अब हम आगे बात करते हैं, एक बार ऊपर जाके आपको ऊपर का व्यू दिखा देते हैं। ये देखो, ये पायदान है, कितना यूनिक सा और छोटा सा पायदान है। यहाँ पैर रख के आप ऐसे चढ़ सकते हो। तो भाई ये था कुछ इस तरह से व्यू। देखो ये ये यहाँ पे दो सीट होती है भाई, एक सीट तो लगी हुई है, एक सीट उतार रखी है, ठीक है। तो भाई यहाँ पे दो सीटें होती है, काफ़ी स्पेस होता है। यहाँ पे बैठ के मतलब दो बंदे आगे बैठ सकते हैं, दो बच्चे, मतलब कि एक बड़ा एक बूढ़ा जो भी है बैठना चाहे वो बैठ सकता है। तो उसके बाद बात करते हैं हम, ये स्टेयरिंग है, स्टेयरिंग की तो हमने बात कर ही ली है। तो ये है भाई इसकी रेस, आपको दिख रही होगी, ये रेस है, ये हाथ वाली रेस है और वो नीचे पैर वाली रेस है, देखो आपको दिख रही होगी, वो भी काम कर रही है साथ के साथ। तो भाई ये है हाथ और पैर की रेस। इसके बाद ये है अपना ब्रेक और ये अपना गेयर और ये अपना आइलो गेयर है और ये क्लच है। इसके बाद बात करते हैं हम, ये मीटर देखो भाई, ये है भाई यूनिक सा मीटर, प्यारा सा क्यूट सा मीटर। तो भाई ये था इसका कुछ इस तरह से व्यू आगे का। तो इसके बाद बात करते हैं ये ये है भाई इस ट्रैक्टर के अंदर घोड़ा, जो आज के टाइम बोल देते हैं कि घोड़ा, ये भाई बहुत टाइम पहले था इसके अंदर घोड़ा, तो जो कि काम करता दोनों टायर को एक साथ घुमाने के लिए। और ये काम, ये जो है भाई, ये है पीटीओ, पीटीओ के लिए, ये पीटीओ को घुमाने के लिए काम करता है। इसके बाद आ, आ जाते हैं हम इस पुली पे। ये पुली है भाई, ये गेयर है, ये पुली का गेयर है, जो कि ट्रैक्टर से हम किसी ट्यूबवेल को या पानी मोटर वगैरह को चला के पानी निकालने के लिए काम करते हैं। तो वो ये है, इससे हम पानी निकालने में काम करते हैं। देखो ये घूम रही है, अब ये देखो, ये ये इसका गेयर लग गया, तो भाई ये गेयर निकल गया। तो देखो ये काम कर रही है, अब ये गेयर लग गया, तो ये काम करेगी ट्रैक्टर स्टार्ट होने के बाद ही। तो भाई ये थी इस तरह से कुछ खूबियाँ ट्रैक्टर के अंदर। तो भाई ये थी रोमानिया यू पाँच सौ के अंदर खूबी, इस पुली से हम कोई भी ट्यूबवेल वगैरह चला सकते हैं। तो इसके बाद बात करते हैं हम पीछे रियर, रियर एक्सल की। तो भाई ये देखो पीछे टायर, इन पिछले टायरों को हमें एडजस्ट भी कर सकते हैं, बाहर भी निकाल सकते हैं, अंदर भी कर सकते हैं। और भी अगर हम इनको और भी अंदर करना चाहे, पीछे से अगर चौड़ाई कम करना चाहे तो हम इनको अंदर की तरफ भी कर सकते हैं, और चौड़ाई को बढ़ाना चाहे तो भी हम पीछे से चौड़ाई को बढ़ा सकते हैं। ये देखो आपको दिखा देते हैं, ये दो चार नट बोल्ट होते हैं, इनको लूज करके हम इसको बाहर की तरफ कर देते हैं, तो ये चौड़ाई हो जाती है पीछे से। तो ऐसे ही कुछ इसी तरह से आगे का व्यू है कि भाई अगर हम आगे से टायरों को और भी चौड़ा करना चाहे या भीड़ा करना चाहे तो वो भी हम कर सकते हैं। आपको बता देते हैं कि कैसे काम करती है ये आगे से चौड़ा भीड़ा करने के लिए। तो भाई ये देखो, ये बोल्ट है, अगर हम इसको निकाल दें और इन दो बोल्ट को लूज कर देते हैं तो हम इसको अंदर की तरफ धकेल दे या बाहर निकालना हो तो बाहर की तरफ खींच ले। तो भाई इसको डाल देंगे, टाइट कर देंगे। इसके बाद ये बोल्ट खोलना पड़ता है, जिसको खोलने के बाद हमें ये देखो आपको दिखा देते हैं, ये ये चूड़ी है जिसको चढ़ाना पड़ता है। चढ़ाने के बाद क्या होता है कि ये दोनों उसी पोजीशन पे आ जाती है जिस पोजीशन पे हम इसको एडजस्ट करना चाहते हैं। तो भाई ये इस तरह से आगे से चौड़ा बीड़ा कर सकते हैं और पीछे से भी ऐसे ही इसको चौड़ा बीड़ा कर सकते हैं। तो ये था भाई रोमानिया यू पाँच सौ, जिसकी हमने आपको बताई कुछ खूबियाँ। तो भाई ये था रोमानिया यू पाँच सौ। तो किसान भाइयों, जिस भाई को नहीं पता तो वो वीडियो देख ले रोमानिया यू पाँच सौ की, कि भाई पहले टाइम में 1960 में भी बहुत सी खूबियाँ थी जो कि आजकल के ट्रैक्टरों में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन जो भी खूबी है भाई ट्रैक्टर में यू पाँच सौ में, वो आज के टाइम हकीकत में देखने को नहीं मिलेगी किसी को भी। और जेन्युइन चीज़ें है भाई, कोई भी आप पाइप देखोगे रबड़ प्लास्टिक का यूज नहीं है भाई, जेन्युइन लोहे का यूज है, जो कि कभी फटेगी नहीं, प्रेशर वगैरह कुछ भी कमी नहीं आती इसमें। तो ये था भाई रोमानिया का यू पाँच सौ। तो भाई किसान भाइयों, आप लोगों के लिए ये वीडियो आई है, बहुत ही रोचक सी वीडियो है। ज़्यादा से ज़्यादा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और ऐसी रोचक वीडियो के लिए हमारे इस चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो ऐसी वीडियो लेके आए आते रहेंगे, तो आप भी सब्सक्राइब और फॉलो करते रहे हमें। तो तब तक के लिए, अगली वीडियो के लिए जय जवान जय किसान।